अंडे से मिलने के लिए शुक्राणु को बहुत ही कठिन यात्रा करनी पड़ती है। स्वस्थ पुरुषों को 30 करोड़ शुक्राणु निकलते हैं जब वे वीर्यपात करते हैं। पेट में बच्चा कैसे बनता है ये जानने के लिए वीडियो पूरा देखें। जो कि सबसे तेज और सबसे शक्तिशाली फाइनल विजेता बनने के लिए शुक्राणु को अन्य 300 मिलियन शुक्राणुओं के साथ प्रतिस्पर्धा करनी होती है। जो प्रतियोगिता में शुक्राणु पीछे रह जाते हैं, दो सिर वाले या बिना केंद्रक वाले शुक्राणु होते हैं, जो अस्वस्थ शुक्राणु, विकृत शुक्राणु शामिल है। लेकिन उनकी अपनी भूमिका होती है, उन्हें अंतिम विजेता के लिए बलिदान देना होगा। शुक्राणु में एक सिर होता है जिसमें अनुवांशिक सामग्री होता है, एक मध्यवर्ती शरीर और एक लंबी पूंछ। सिर के पीछे माइटोकॉन्ड्रिया के रूप में ऊर्जा ईंधन गति का स्रोत है। शुक्राणु की पूंछ को लगभग 1000 बार हिलाना पड़ता है। 1 सेंटीमीटर आगे बढ़ने के लिए अंडे की दूरी लगभग 18 सेंटीमीटर है। यह वैसा ही है जैसा 170 सेंटीमीटर आदमी तैरता है 5 किलोमीटर लंबी नदी में। वह गति बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। 18 साल के लड़के का वीर्य माइक्रोस्कोप से देखा जाए तो वह cervical होता है। अब शुक्राणुओं पर काबू पाना होगा कठिन, अब उन्हें चुनौतियां मिलेगी। गर्भाशय ग्रीवा कुछ ही दिनों के लिए खुलती है, ओव्यूलेशन से ठीक पहले और बाद में। फिर उस दौरान यदि शुक्राणु गर्भाशय ग्रीवा से होकर गुजरता है तो शुक्राणु को मिलता है मिशन का मौका, जो सर्विक्स बलगम से भरा होता है। गर्भाशय ग्रीवा से गुजरने के लिए उन्हें अपनी पूरी ताकत के साथ अपनी पूंछ को हिलाने की जरूरत है। कमजोर शुक्राणु बलगम का पालन करते हैं और शरीर से बाहर निकल जाते हैं। सफेद रक्त कोशिकाएं, जो अब उन्हें शक्तिशाली शत्रु मिलेंगे, वे सफेद रक्त कोशिकाओं को डराएगा। वे बाहरी घुसपैठियों का तुरंत पता लगा लेते हैं और प्रतिरक्षा प्रणाली की सक्रियता से शुक्राणुओं को निगलने लगते हैं। अधिकांश शुक्राणु मर जाते हैं।
fallopian tube के उभार पर जाते समय चुनौतियां। ओह, चौराहा, बाएं जाएं या दाएं, तत्काल चुनाव शुक्राणु को भाग्य को निर्धारित करता है। fallopian tube के अंदर यह वास्तविक fallopian tube है। अंडा केवल एक fallopian tube में शुक्राणु की प्रतीक्षा करता है, तो शुक्राणु बिना अंडे के fallopian tube में जा रहे हैं। दुर्भाग्य से अंडे से नहीं मिल सकता। वे अभी भी राहत महसूस नहीं कर सकते क्योंकि fallopian tube का घना सीलिया गतिमान शुक्राणुओं को रोकेंगे। आह, 18 सेंटीमीटर जाना बहुत ही कठिन है। वह आखिरकार अंडा आ ही गया। 300 मिलियन शुक्राणुओं में से केवल 500 शुक्राणु ही बचे। शुक्राणु बड़े अंडे के चारों ओर तैरते हैं और अंडे के अंदर जाने का प्रयास करते हैं। शांत अंडा किस कारण से हिलता है? शुक्राणुओं की प्रबल शक्ति के कारण। आह, एक शुक्राणु अंत में सफल होगा। ओ हमारा हीरो। एक शुक्राणु अपनी पूंछ को ड्रिल की तरह घुमाता है और अपने सिर को डिंब की परभाषी में ढकेलता है। अंत में शुक्राणु जो डिंब झिल्ली में प्रवेश करता है अंतिम विजेता बन जाता है और उस समय डिंब परभाषी को सख्त कर देता है, अन्य शुक्राणुओं की पहुंच को पूरी तरह से अवरुद्ध कर देता है। जिस क्षण शुक्राणु अंडे से मिलता है, शुक्राणु का केंद्रक और अंडे का केंद्रक एक दूसरे को खींचने लगता है। इस पल अद्वितीय अनुवांशिक जानकारी के साथ एक नया मानव भ्रूण बनाया गया है। फिर शुक्राणु और अंडे का निषेचन होता है।